रेलवे की तरफ से दिल्ली की दो मस्जिदों को नोटिस भेजा गया था। इस पर विवाद के बीच रेलवे ने कहा कि हमारी जमीन पर बनी किसी भी प्रकार की इमारत को हटाना नियमित प्रक्रिया है। रेलवे ने शहर के बंगाली मार्केट एरिया की एक मस्जिद और प्रगति मैदान मेट्रो स्टेशन के पास की एक मस्जिद को नोटिस जारी करते हुए 15 दिन के अंदर अतिक्रमण हटाने को कहा है। उत्तर रेलवे के एक प्रवक्ता ने कहा कि अतिक्रमित संरचना दिल्ली और गाजियाबाद के मेन रूट की जमीन में बनाई गई है। वहीं वक्फ बोर्ड के एक वरिष्ठ अधिकारी ने दावा करते हुए कहा कि दोनों मस्जिद वक्फ बोर्ड की संपत्ति है। रेलवे द्वारा जारी नोटिस के मुताबिक रेलवे की जमीन पर अवैध तरीके से कब्जा किया गया है, जो गैर कानूनी है। साथ ही कहा गया है कि रेलवे की जमीन पर अवैध रूप से बनाए गए मंदिर, मस्जिद, धार्मिक स्थल और गैर लाइसेंसधारी इमारतों और ढांचों को 15 दिन के अंदर हटाने को कहा गया है, अन्यथा रेलवे बोर्ड कानूनी कार्यवाही करेगा। अतिक्रमण हटाने की प्रक्रिया में किसी भी प्रकार की क्षति जिम्मेदारी आपकी खुद की होगी, रेलवे बोर्ड इसके लिए जिम्मेदार नहीं होगा।